Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं Singhade ke aate की बर्फी। ये खाने में जितनी टेस्टी लगती है, बनाने में भी बहुत इजी है। आप इसे व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। तो बस चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हम ले लेंगे एक कटोरी सिंघाड़ा का आटा। इसे अच्छे से हम भूंज लेंगे। सबसे पहले गैस को ऑन कर लेते हैं। इसमें डाल देते हैं दो चम्मच देसी घी। अब डाल देंगे Singhade ke aate को और इसे अच्छे से भूंज लेंगे। आटे को हम इसी तरह मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूंज लेंगे। इसे भूंजने में कम से कम पाँच मिनट लग जाता है। आटे को देखिए काफी अच्छे से भूंज चुके हैं और खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। अब गैस को हम लो फ्लेम पर कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे सात चम्मच चीनी है ये, और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। चीनी डालने के बाद इसमें डाल देंगे एक कप दूध और बराबर इसे हम चलाते रहें। तो देखिए अब ये गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नारियल का पाउडर। अब गैस को ऑफ कर देंगे। नारियल का पाउडर, कुछ कटे हुए बादाम और काजू, एक चम्मच इलायची पाउडर, इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर चुके हैं। अब इसमें हम लगा लेंगे हल्का सा घी और इस पर हम निकालेंगे Singhade ke aate को। Singhade ke aate के पेस्ट को हम प्लेट में निकाल चुके हैं। अब इस पर हम हल्का सा देसी घी लगा देंगे और इस तरह चम्मच से फैला देंगे इसको। इसको इस तरह फैलाने के बाद इस पर हम डाल देंगे नारियल का पाउडर और दो मिनट के लिए इसे इसी तरह हम रख देंगे। दो मिनट हो चुका है। अब इसे हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसे एक प्लेट में हम निकालेंगे।
प्लेट में निकालने के बाद इस पर हम लगा देंगे बादाम। आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। फिर मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।